हेलो एवरिवान वेलकम बैक दिस इस ओम फ्रों मेटिकल मंतरा आज इस वीडियो के माध्यम से मैं बहुत ही जरूरी जनकारी आप लोगों से डिसकस करने वाला हूं आप से बात करने वाला हूं जैसा कि आप सबको पता है आज 21st November है जब मैं यह वीडियो कर रहा हूं आपके जिनता होती है आप यह देखते हैं कि कितने सीट से और बढ़े रही हैं ताकि हमारे चांसे बन जाएंगे इसी के इसी पर मैं आपके लिए वीडियो करना हूं इनमसी की वेबसाइट जो नेशनल मेडिकल कमिशन की जो वेबसाइट है जो कि आज ही अपडेट हुई है जो लिस्ट आफ इनमसी की वेबसाइट पे एक information होती है वो लिस्ट आफ पार्टिसिपेटिंग institutions लिस्ट आफ पार्टिसिपेटिंग medical colleges की एक एक लिस्ट होती है उसको यदि आप ध्यान से .org.in इस वेबसाइट पे आप जाएंगे तो उस पे जो हैं लिस्ट आफ पार्टिसिपेटिंग institutions को दिए आप open करेंगे और उसको आप copy करेंगे डाउनलोड करेंगे तो आप देखेंगे या उसको आप सही पार्टिसिपेट करने वाली हैं यह इस नंबर को आप आप इनलाइज करें compare करें लास्ट यह के नंबर से तो इस साल जो है अभी तक 595 colleges हैं जिसमें की 41 नए colleges हैं और इनमें total seats 88,370 है और जो नए seats जो आड हुई है गौर्मेंट प्राइबेट सब मिला के इस साल जो पिछले साल के comparison में वह 5,150 जो MBB सीटे हैं वह एड हो रही हैं बढ़ी है इसमें अधि आप उसको फुर्दा आप अनलाइज करेंगे तो सबसे ज़्यादा न जो सीटे बढ़ी है किसी स्टेट में वह आपका तमिल बढ़ा। आप जालोन जामिन आप 2,350 सीट आप जाप उटेट जान फोने अवत जाट कविछाह सेट सेट वांगें न आपट जापने अब्स एट और में आप एड अन में जाप्र तमि आट ऊटेट जामीन अधिटेट सेट आप बढ़ीन अगर्ट करें एलों एलों अग similar तो तमिलाडू के बाद मैं आपसे बात करूँ तो वो है आपका उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश में इस साल अभी तक के इंफरमेशन के साफ से टोटल फ़िफटी सीट्स एड हो चुकी हैं आट अप दिस 1,000-50 सीट जो 900 सीटे है नाइन इंग जो आप कोलेजे में बढ़ी है तो यह जो आपके प्राइबट कोलेज में एक सो पचास सीट एड हुई है तो यह जो आपने जो एड़ी है जो स्टेट की जो लिस्टिंग होती है वो अलफ़ाबेटिकल ओर्डर में होता है तो मैं भी उसी ओर्डर में दी मैं उसको अनलाईज करूँ और आप से शेर करूँ तो एक एकर करके हम स्टेट वाइज देखते हैं कि स्टेट वाइज कितनी सीटे बढ़ी हैं और कहां कहां बढ़ी हैं और किस शहर में सीटे बड़ी हैं तो मैं अदिया आपको स्टेट वाइज में अलफाबेटिकल ओर्डर पर बात करूं आपसे तो सबसे पहले असाम को ले लेते हैं असाम में लखिमपूर मेडिकल कॉलेज की एडिसन हुई है जो कि गौर्मेंट कॉलेज है लखिमपूर मेडिकल कॉलेज में जो है 100 सीट बड़ी है लखिमपूर में असाम में असाम के बाद मैं अब बिहार के बात करूं बिहार में टोटल 400 सीटे बड़ी है इस साल 2021 के काउं में एक college ये नहीं college आया है, 100 बार्वा साथ में जिसको इस साल परमिशन मिली है, इस साल के counseling में एक college ये participate करने वाला है, I mean, गौर्वेंट गालेज के बाद जो में private college बीहर में जो एड हुई है, उसकी बार मैं बात करूँ आप से, तो दो colleges एड हुई है 150 सीट के साथ में 150 सीट इच दो कॉलेज है उसमें से एक कॉलेज है आपका राधा देभी जगेश्वरी मेमोरियल मेडिकल कॉलेज जो कि मुझफर पूर में ये कॉलेज अभी ऑपरेशनल हुआ है इस साल से वो पार्टिसिपेट करेगा उसको एडमिशन लेने की मानिता मिल है इस साल से मुझफर पूर में 150 सीट राधा देभी जगेश्वरी मेडिकल कॉलेज में इसके अलावा जो कॉलेज है आपके शहर सा सहर में कॉलेज एड हुआ है श्री नरायन मेडिकल इंस्टिटिट एन हॉस्पिटल सहर सा मदेपूरा में इस साल पार्टिसिपेट करेग और एडमिशन यहां पे होंगे इस साल कॉंसलिंग की तुरूल इदी मैं निक्स इस्टिट की बात करूं आप से चतिसगर की बात करूं चतिसगर में इस साल 250 सीटे बढ़ी हैं जिसमें की 100 सीट जो है आपके गौर्मेंट कॉलेज में बढ़ी है जो कि वहां पे कॉलेज जो चतिसगर की राजदानी रायपूर है चतिसगर में स्रिबाला जी में 150 सीटे एड हुई है तो यह हो गया आपका चतिसगर पूरा 150 सीट सौ गर्मेंट 150 प्राइबेट में बात करूं आपसे जो स्टेट है वहां करनाटका आता है करनाटका में एक ही कॉलेज आड हुआ ह अभी तक के information के हिसाब से वो college dimmed university है dimmed to be university है जो कि आपका जगत गुरू गंगाधर महास्वामी गलू जो college हुबली में एड हुआ है जो कि के एली academy of higher education बिलगाम के अंदर गता आता है ये college dimmed to be university है ये जो हुबली शहर में 150 सीटों के साथ है यहां पर admission इस साल से चालू होंगे कांसलिंग में पार्टिसिपेट करेगा यह एक dimmed college है आप इसको note कर लें next state की मैं आपसे बात करूँ और यह सारे information आपको वैसे भी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे आप उससे भी आप चेक कर सकते हैं इसके अलाव में next state की आपसे बात करूँ तो वह स्टेट है आपका महारास्ट्रा महारास्ट्रा में इस बार 200 सीटे बढ़ी हैं दोनों जो स्टेट के साथ के साथ यहां पर करेंगी इस बार एडिशन हुआ है यह दोनों इस नो को घुला है और दुसरा को सतारा में कोलेज कुला है जो कि आपके 100 सीटों के साथ इस बार की पॉंसलिंग में भाश यह फैडिंगी नेच्ट मैं नोर्सलेश्ट की बात करो आपके मनि कि बात करो मनिपूर कि जो का इमफाल इमफाल शहर में प्राइबट को लेज जो कि तो यहां के OSC चालू होने वाला है यहां से पढ़ाही चालू होने वाली तो यह नौट से स्टेट के बच्चों के यह मनिपूर के बच्चों के लिए खास करके गुड नीज है इसके अलावा जो नेक्स स्टेट की जिसकी मैं बात करूँ आप से वो पंजाब है पंजाब में भी साल गौर्मेंट की एक सीट एड हुई है जो की बाबा फरीद इनिवस्टी ऑफ हेल्ट साइंसेज कंतरगत आत इस साल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट यह कॉलेज करने वाला है राजस्थान पंजाब के बाद में राजस्थान की बात करता हूं जो कि वहां का निवरिंग स्टेट है राजस्थान में भी 250 सीटें 250 सीट एड हुई है इस साल की काउंसलिंग में नए सीटे एड हुई है इन में से जो एक जो को एक प्राइवेट कोलेज आपके तांट्र इन्वस्टी का अंतरगाता है डॉक्तर इस स्टांतिया मेडिकल कोलेज अन रिसर्ट सेंटर जो कि स्री गंगा नगर शहर में आता है कॉलेज 150 ते यहां है और एक वहां भी एस आई सी जो इंप्लॉई स्टेट इंस्वरेंस कॉर्प्रेशन के जो कॉलेज जो कि अलवर में यह चालू होने वाला है इस साल से चालू हो गया है मिन उसको मानने था मिल गई है नमसी की तरफ से वहां पर भी सौ सिटे बढ़ी है तो राजस्थान में गरें जो हैं 250 एड़ हुई हैं आई अब हम बात करते तमेल अड्यू में जैसे मैं अधे में बताया कि सबसे ज़ादा जो हैं नाड Woo में कोलेज쪽에 बढ़ी है इस साल सबसे ज्यादा तमिलाड taught me about करें आप से तो इस बार जो है आपके तमिला अणी में 2350 शीटे एड ह्खे से तोटल पूपत तुकेदर जो है 1450 फुटेंट फिफ्टी गुर्मेंट सीट्स एड़ है जिन है जो है आपका एक कॉलेज अरीया लूर अरिया लूर में है वनने फिफ्टी सेट्स एड़ है उसके बाद दिंडिगल में 156 एड़ है सारे बार्या नियुक्त नियुक्त है प 50 seats इस बड़ से participate करेगा ex-counseling में उसके बाद आपका है नगापत तनम में बैक सो पचास सीटे साल से एड हो रही है नगापत तनम के बाद में नमकल में भी गौर्मन्ट को जो पर हुआ है जो कि सल इस साल होंगे वहां पर वहां पर सौसीट है नगाप नमकल के बाद में र हुई है वो बिरूद नगर में 150 सीट एड हुई है तो टोटल 1450 गौर्मेंट सीट तमिल नाडू में आड हुई है यह लग लग शहरों के नाम जो मैंने आपको गिनाया उसके बाद में है आपके पांच जो है प्राइबेट को लेजेज भी पार्टिसिपेट कर रही है कि आपका 750 सीट जो एड हुई है आपके प्राइबेट में इनमें से जो है कॉलेजेज अरुनाई में इसके बाद स्री ललीता लितम बिगाई में वहा आपका अधिया अध्यालम पट्टू में है यह कॉलेज आपके सुपचाश सीट उसके अलावा स्वामी विवेका ने मे यह जो है I'm sorry probably I'm not able to pronounce it properly but you know स्वाइन बीबेकानन जो है वो तिरू चेंगोडी जगह पे है 150 सीट एड़ हुई है इसके अलावा स्री निवासन मेडिकल कोलेजन होस्पिटल तिरू चिरापली में इसके अलावा संक्ट पीटर्स मेडिकल कोलेजन होस्पिटल होसूर में भी जो हैं एक सोपचाथ सीट एड़ होई है तो 750 जो सीटे हैं वो प्राइबेट में तमिल आड़ू में है इसके अलावा जो 150 seat से वो dimmed to be university dimmed college में भी आ रही है जो कि सल में add हो ही है पार्टिसिपेट करने वाला यह college इस college का नाम है VELS Medical College and Hospital जो कि आपका मंजा करनाई में है यह college 150 seat है जो कि dimmed है VELS Medical College and Hospital 150 seat dimmed college तमिलादू में all put together government private and dimmed in Tamil Nadu 2000 and 2350 seats are getting added this year very good news great news guys you know for Tamil Nadu students as well as you know for I mean for all India candidates I mean for other states as well इसके अलावा बें निक्स जो state है जो कि population के हिसाब से सबसे बड़ा state है और important भी यहां भी जो है 1050 seats add हुई है जो हम यूपी की बात कर रहा हूं तो प्रदेश में now nine new government medical colleges इस साल participate उनको माननेता मिली है पर्मिशन मिला है इस साल participate करेंगे सारे colleges में सौ सौ सीटी है means nine hundred new medical colleges हैं जिस पर के पहले भी हमने वीडियो किया हुआ है उस पर उसका मैं link share कर दूँगा आप उसको देख सकते हैं यह जो colleges जो start हुई है और जो करेंगे वह आपकी परताफगार्च चहर में है सिदार्थ नगर में है उत्तर आपके ब्रक्राइट शाहरों में हैं फटेश पूर में हैं लिए में है मिरजापूर में है दिवरिया और जानपूर में हैसारे जो इन है्नौ सूझते हैं में सब्सक्राइबी इंधे रिक्राइजी अब Code गहां एक let कॉलेज ही और खिर्कोर्दूंन कान्पूर में bestस्क्राइबीक Сब्सक्राइब एड होई हैं इस साल के कांसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करेगा उत्तर प्रदेश के में आप बात जो मैं आपसे बात करूं वह आपका वेस्ट बेंगॉल वेस्ट बेंगॉल में जो है इस साल 150 सीट के साथ एक प्राइबेट कोलेज को माननेता मिली है उस कोलेज के नाम है शांतिन निकेतन मेटिकल कोलेज जो की बोलपूर में है तो 150 सीट प्राइबेट कोलेज से स्टार्ट हुई है वेस्ट बेंगॉल में भी इसको भी आप नोट कर लें इसके अलावा हाला कि एनमसी की वेबसाइट पी यह मुझे 2001 में दिखा नहीं में भी साथ इनको पहले परमिशन मिकाइफ कोलेज दो पहले के हैं, बकि इस साल से उत करेंगी बोग आपके जार एक साथ को असके दो pan ट्रेस का प्राइबेट को इसको में साल करेंशन दो college participate करने वाला है तो यह जो total colleges है इसको अदि आप total add करेंगे तो लगबग 5500 के आसपा सीटे हैं जिसमें कि जो ऐसे सीटे हैं जिनको मैं आपको 5500 का break up बता दू 5150 सीट ऐसी हैं जिनको की first time new metal college को 2021 में उनको permission मिला है यह है इसके अलावा कुछ सीटे लगए 200 से 200 के आसपा सीटे ऐसी हैं जो कि existing colleges में seats की expansion हुई है for example किसी जगह 100 सीट थी तो 100 से 150 हो गई तो almost 250 जो seats हैं वो add हुई है आपके existing colleges में जो add हुई है वो expansion हुआ है तो यह हो गया और इसके अलावा जो में जार्खन के मैंने बताई है आपको 200 सीटे हैं तो सारी सीटों के आप add करें तो लगबग 5500 से ज्यादा सीटें इस साल 2021 में नई सीटें आपके लिए अब भी अवेलिबल है विच इस आप इसको ध्यान रखें कांसलिंग अभी चालू होनी वाली है आप स्ट्रेजिकली अच्छे से कांसलिंग करें अधी रिक्वार्मेंट हो तो किसी आप जिस आप जो प्रफेशनल कांसलर से भी आप सपोर्ट ले सकते हैं यह जो है आप आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें आप के पास आएं आप वीडियो हम लेकर आएं तो आप तो को वीडियो जल्दी पहुंच सके आपको उसकी नोटिफिकेशन बिल सकें अजयोष वाच घूछ सब्सक्राइब कर दो करण से फिर्म बहुंच वीडियो सब्सक्राइब कर में लेक्शन बाब एक बीपट एंग्ड टापिए